Hey everyone, welcome back to invest with RJ. अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon so that आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। डियर व्यूअर्स, अभी दो वीडियो मैंने अपलोड करी है, ठीक है। आप लोग अगर अब तक अब तक आपने वीडियो नहीं देखी तो वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिए। uh, जो फर्स्ट वीडियो थी वो थी uh, उसके बारे में, डी लिंक इंडिया शेयर के बारे में। uh, मुझे अच्छा खासा लगता है कि वो भाग सकता है यहाँ से, मैं गलत भी जा सकता हूँ, मुझ पर आप ब्लाइंड ट्रस्ट बिल्कुल मत कीजिए। ये चैनल पे आप लोगों को ना ऑनेस्ट रिव्यू मिलेगा, ठीक है। अभी एक व्यूअर मुझसे कमेंट करके पूछ रहे थे और दूसरा स्टॉक मैंने बनाया था एस सी टी एल के बारे में, वो मुझसे ये पूछ रहे थे कि जब आपको स्टॉक बाई नहीं करना या आपने ये कहा कि मैं इस स्टॉक को बाई नहीं करूंगा तो आपने इसके ऊपर वीडियो क्यों बनाई टाइम पास करने के लिए। तो डियर व्यूअर्स, मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोग वीडियो को नहीं देखना होता तो मत देखिए प्लीज़। इस चैनल पर एक जिस आ, जिस इंटेंशन से मैंने इस चैनल को क्रिएट किया है ना कि रिटेल इन्वेस्टर को डैमेज स्टॉक में तो एंट्री करने दूंगा बट डैमेज कंपनी में कभी एंट्री नहीं करने दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। सो आप लोगों को मैं हमेशा बोलता हूँ, मैं अपने व्यूअर के लिए काम करना चाहता हूँ। किसी व्यूअर का कमेंट आया था कि बहुत दिन से कि इसके ऊपर वीडियो हो जाए, सो मैंने अपना पर्सनल व्यू दिया है कि मैं इस शेयर को बाई नहीं कर रहा। मैंने आपको तो बिल्कुल मना नहीं किया ना, आप बाई करके चलिए, ठीक है। और जहां तक बात रही वीडियो ना देखने की, तो आप लोग इग्नोर भी कर सकते हैं। ये चैनल बिल्कुल आप सभी के लिए है, मैं एक दो को लेके नहीं चलता। जितनी भी मेरी फैमिली है ना, सबको मैं फैमिली समझता हूँ और जिन किसी के पास भी इंडिविजुअल प्रॉब्लम होगा मैं उसके ऊपर बिल्कुल एनालिसिस करूंगा। इसका मतलब क्या, एक से एक खराब स्टॉक है मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा, क्या मैं उस शेयर को बोलूँ आप लोग बाई कर लो? आप लोगों को ऐसा कभी नहीं करने दूंगा मैं। इस चैनल का एक ही मोटो है, आप लोग हमेशा सुनते हैं, पेनी स्टॉक से बचिए। वही पेनी स्टॉक मैं जो सजेस्ट करूंगा उसको लीजिए। ओरियन ग्रीन पावर चेकआउट कीजिए ना, आपकी स्क्रीन पे है, ठीक है ना। सो ऐसे स्टॉक को मैं बिल्कुल नहीं खरीदने दूंगा जो कभी चार सौ का था वो चार रुपये पे और पाँच सौ का वाला पाँच रुपये पे, ठीक है। तो आप लोग इससे बच के रहिए। आप लोगों का पैसा स्टॉक मार्केट में एक भी रुपये लॉस नहीं होने दूंगा, यही इस चैनल का सबसे मेन डिटर्मिनेशन है और ऐसा मैं करके रहूंगा, ठीक है। जो मैंने आ, मिशन स्टार्ट किया है ना, ये मिशन मैं बिल्कुल अभी आ, बहुत लंबा ले चलना है इसे। तो आप लोग चैनल को ऐसी सपोर्ट कीजिए, प्यार कीजिए चैनल को, ठीक है। आप लोगों को इन्वेस्टमेंट पे ध्यान देना है, ऐसे ऐसे स्टॉक्स लाऊंगा, स्विंग ट्रेडिंग वाले स्टॉक्स लाऊंगा, ठीक है, जो आपको क्विक रिटर्न देंगे बना के, ठीक है। सो आप लोग हमेशा इस चीज़ को सुनिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि वो जो व्यूअर का कमेंट आया था वो समझ गए होंगे कि मैं किसी भी स्टॉक पे एनालिसिस क्यों करता हूँ। इसका ये मतलब नहीं है कि कोई सा स्टॉक उठा लो और बाय कर लो, है ना, कोई व्यूअर व्यू के लिए काम नहीं करना मुझे, ठीक है। सो आज के वीडियो को बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। सारे स्टॉक्स के बारे में एक बार ओवरव्यू देंगे, क्योंकि हमने जब तक अपने वीडियो पे जितने स्टॉक्स को अब तक वो किया है, डिस्कशन किया है, कोई ये नहीं कि जो स्टॉक नहीं बढ़ता उसके बारे में मत बोलो, जो बढ़ जाता है उसके बारे में बोलो, ऐसा मेरा बिल्कुल वो नहीं है। जो भी मेरे व्यूअर हैं, जिस किसी के पास भी जो भी शेयर है, उसके शेयर होल्डर हैं, मैं उन सब पे अपना अपना व्यू दूंगा। एग्जीक्यूशन आपका काम है, आप क्या सोचते हैं, मेरा काम है आप लोगों को बताना, ठीक है। सो बिना किसी देरी के आज की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। पहला है जेपी पावर शेयर, देख सकते हैं अभी फ्लैट चल रहा है बिल्कुल परफॉर्मेंस, कोई डील डाल कुछ काम नहीं आ रहा। मैं यही बोला कोई टेक्निकल कोई फंडामेंटल नहीं, ऑपरेटेड स्टॉक है, ऑपरेटर का जब मन करेगा तब बढ़ाएंगे, जब मन करेगा तब गिराएंगे, इसमें कोई क्रेडिट किसी को नहीं दे, देना चाहिए। जिस किसी के भी रेट टू रेट जाता है आप लोग प्लीज एग्जिट कीजिए डियर व्यूवर्स। मैं जानता हूं कि आप लोगों को दुखी होगा, मैं बार बार ऐसा बोलता हूं, आप लोग अच्छे स्टॉक में इन्वेस्ट कीजिए, इस चैनल से जुड़िए, डेफिनेटली अच्छा प्रॉफिट होने वाला है, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं सबसे सेकंड में जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर। एक रुपये पे पहली बार बताया था, ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट का रिटर्न हो चुका है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिए। बस यही बोलूंगा कि कैपिटल कम इन्वेस्ट कीजिए, बार बार एक ही थंब रूल ध्यान पे रखिए।
जो खराब स्टॉक होते हैं ना या जो पेनी स्टॉक होते हैं उसमें आप लोगों को उतना ही कैपिटल इन्वेस्ट करना होता है जितना आप रिस्क खोने के लिए तैयार रहते हैं, ठीक है। ओरिएंट ग्रीन पावर मेरे पास सिर्फ हंड्रेड क्वांटिटीज है और मैं more than four hundred percent green पे बैठा हूँ इसीलिए, और मैंने अपने कैपिटल को भी एग्जिट कर लिया। ये सबसे बढ़िया रूल है पेनी स्टॉक से बचने का, ठीक है, आ, हमेशा प्रॉफिट में रहने का। सुजलॉन कंटिन्यू अपर सर्किट चल रहा है, सिक्स रुपीज़ पे था तब पहली बार वीडियो बनाई थी। सो बिल्कुल आप लोग जिस किसी को भी अच्छा प्रॉफिट हो रहा है आप लोग पार्शियल प्रॉफिट एटलीस्ट बुक कीजिए और अच्छे स्टॉक से जुड़िए। बार बार यही बोलूँगा, ये कभी नहीं बोलूँगा कि मेरे बताने से बढ़ गया, ऐसा कुछ भी नहीं है डियर व्यूवर्स। आप लोग प्लीज़ अच्छे स्टॉक में इन्वेस्ट कीजिए, अच्छा पैसा बनेगा आपका, ठीक है ना। श्री राम प्रॉपर्टी शेयर के बारे में काफ़ी लोग पूछ रहे थे क्या इसको बाई करके चले या ऊपर रेट पे जिनकी बाइंग है। आप लोगों को यही बोलूँगा कंपनी में कुछ खास दम नहीं है, मैंने एनालिसिस करके रख दिया। तो एक लोगों का कहना था कि आ, जो बड़े बड़े दिग्गज इन्वेस्टर जो फॉरेन ब्रोकरेज हैं, फॉरेन इन्वेस्टर इसमें बाइंग कर रहे हैं। डियर व्यूअर्स सबका रिस्क एपेटाइट अलग अलग होता है। अगर आप भी लॉन्ग टर्म व्यू है आप लोगों का तो आप लोग होल्ड करके चल सकते हैं, बस यही बताना था आप लोगों को, लॉस में मत निकलिए। सेल शेयर के बारे में एज यूजुअल ये नहीं है कि ये शेयर नहीं बढ़ता तो मैं इसके ऊपर वीडियो ना बनाऊं, बिल्कुल बनाऊंगा। आप लोग मेरे व्यूअर हैं, जिस किसी के पास ये शेयर यही बोलूंगा हालत खराब कर रही शेयर ने सबकी, ठीक है, कोई रिटर्न नहीं है, सिक्स मंथ का रिटर्न चेक कीजिए, लेकिन एक बार इसका रिजल्ट भी जरूर चेक कीजिए। और पूरा मेटल सेक्टर प्रेशर में तो यही बोलूँगा लॉस में मत निकलिए, और क्या बोल सकता हूँ, बाकी आप लोगों की मर्जी है। मेरा तो काम है आप लोगों को एक ओवरव्यू देना। टेगा शेयर नो डाउट कंपनी का फंडामेंटल्स बहुत अच्छा है, बट आप लोगों को बार बार एक ही चीज़ रिपीट करना पड़ता है कि ओमिक्रॉन की वजह से इसके रेवेन्यू में काफ़ी ज़्यादा डाउनफॉल आएगा। सो that's why कई इन्वेस्टर अभी इन्वेस्ट करने से इसमें बच रहे हैं, कतरा रहे हैं वो लोग। तो आप लोग होल्ड करके चलिए, लंबा खेलिए, बस यही बोलना है आप लोगों को, अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है near future. Latent view share dear viewers, video के एंड में मैंने बताया था ना आप लोगों को, वीडियो जरूर एंड तक देखिए। आज भी ऑलमोस्ट अपर सर्किट को टच करने वाला था, इसका हाई देखिए 583, 494 पे रिकमेंड किया था। आप लोग भी चैनल से जुड़े प्रॉफिट का पार्ट बनिए, ठीक है, बहुत अच्छा लगता है मुझे। लिबास कंज्यूमर शेयर के बारे में ये जो व्यूअर मुझसे पूछ रहे थे ना कि इस शेयर के बारे में मैंने वीडियो बनाई है, इसका क्या मतलब है, ये बोल दूं कि आप लोग इस शेयर को बाई करके चल लो, बिल्कुल नहीं। जिसका कंपनी का फंडामेंटल इतना खराब हो, ठीक है, उस स्टॉक को मैं हमेशा बोलता हूँ आप लोग इग्नोर करके चलिए। अगर पसंद भी आता है फिर भी मैं एनालिसिस करके दे देता हूँ, तो कुछ क्वांटिटी अडप्ट कीजिए जितना आप खोने के लिए तैयार रहते हैं, ठीक है dear viewers. Rate gain share के बारे में एक व्यूअर का कमेंट आ रहा था, मैं यही बोलूँगा कि कंपनी मुझे ठीक ठाक नजर आती है, ठीक है। अभी आ, प्रेशर है क्योंकि को, कोविड का केस दोबारा से आ गया है, सो इनका ट्रैवल एजेंसी वाला काम है, सो थोड़ा प्रेशर होगा क्योंकि डेब्यू भी इसका डिस्काउंट में हुआ था। तो मैं यही बोलूँगा आप लोग लंबा होल्ड करके चलिए, इसे व्यू थोड़ा लॉन्ग टर्म रखिए। एक से एक जो है मार्क्यू इन्वेस्टर इसमें इन्होंने इन्वेस्ट किया है, सो आप लोग भी होल्ड करके इसे चल सकते हैं, बस यही बोलना था आप लोगों को। कंपनी ठीक ठाक है, मैंने देख लिया कंपनी को। एस जे बी एन शेयर के बारे में मैंने डिटेल वीडियो बना दी है, मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर दूंगा। एक बार ये थर्टी प्लस पे क्लोज दे दे डेली बेसिंग क्लोजिंग पे, तो अच्छा खासा रैली यहाँ से दिखा सकता है। और एक गुड न्यूज़ भी है, शायद से मैं दिखा देता हूँ आपको। S J V N set to invest sixty thousand crore into Arunachal Pradesh project. अच्छी बात है डियर व्यूवर्स, ये गुड न्यूज़ है। सो मोमेंटम काफ़ी मिल सकता है स्टॉक में। एम टी एन एल शेयर के बारे में आज ये एक बार अपर सर्किट को छूने वाला था, अच्छा खासा रनअप में था, सो ठीक है, फाइनली देख सकते हैं लोअर सर्किट इसने लगा लिया है। सो जिस किसी ने ऊपर रेट पे बाइंग कर रखी, मैंने पहली बार इसको बाईस रुपये पर रिकमेंड किया था, तो आप लोग जरूर चैनल को विजिट कीजिए। सो uh, जिन्होंने ऊपर रेट पे बाई कर लिया आप लोग बिंदास होल्ड करके चलिए। मैं तो दोबारा इसमें क्वांटिटी ऐड करने वाला हूँ, एक बार थर्टी वन से थर्टी थ्री पे आ जाए तो ठीक है।
सीक्वेंस साइंटिफिक नहीं भूलेंगे, चाहे बढ़े या नहीं बढ़े, ये नहीं है कि जो बढ़ेगा उसके बारे में बात करेंगे, ये डेफिनेटली अप जाने वाला है, बस यही बोलूँगा बार बार आप लोगों को, मेरे ऊपर वो भी आ रहा होगा कि ये बार बार बोलता है अप जाने वाला जाता है नहीं। साइबर टेक का केस ले लीजिए, मैंने एक रिलेटिव को दिलवाया था, वो काफ़ी दिन गिरा हुआ था, बट देख सकते हैं सूटअप कर रहा है, डेफिनेटली ये भी सूटअप करेगा, बस यही बोलूँगा dear viewers. Stride pharma share के बारे में कंपनी का फंडामेंटल्स बहुत ही ज़्यादा वीक है, बस यही बोलूँगा कि इस क्वार्टरली रिजल्ट तक आप लोग वेट कीजिए, अगर क्वार्टरली रिजल्ट इस बार भी बेकार आता है बिल्कुल एग्जिट कीजिए, अच्छे स्टॉक में इन्वेस्ट कीजिए, इस चैनल से जुड़िए, मैं आप लोगों को स्टॉक बताऊंगा जो दमदार होगा और आप लोगों को प्रॉफिट देगा। आईआरएफसी शेयर के बारे में काफ़ी व्यूअर का कमेंट आता है, डियर व्यूअर्स ये लंबे रेस का घोड़ा है, बस यही बोलूँगा आप लोग, आप जो ये सोचते हैं ना कि अभी इसमें इन्वेस्ट कर देंगे और ये बढ़ जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, ये एक दो साल तीन साल भी टाइम ले सकता है। आरवीएनएल भी नहीं तो कुछ ऐसा ही किया था ना, आरवीएनएल काफ़ी दिन तक रेंज बाउंड में रहा, काफ़ी गिरा भी वो अपने प्राइस से भी, बट उसके बाद देख सकते हैं अच्छा खासा उसमें आ, वो आया था, ब्रेकआउट आया था, तो अच्छा खासा भागा था। एसबीआई कार्ड शेयर, इसको मैं रडार पे रख रहा हूँ डियर व्यूअर्स, इसको मैं सोच रहा हूँ कुछ क्वांटिटी में एडअप करूँ, आप लोग भी कुछ क्वांटिटी स्टडी पर्पस के लिए एडअप कर सकते हैं। कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है और मैं तो सोचता हूँ कि निफ्टी फिफ्टी के लायक ये कंपनी है, तो बस स्टडी पर्पस के लिए आप लोग भी कुछ क्वांटिटी इस सब रेट पे ऐड करके चल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बात कर रहे थे आरवीएनएल शेयर के बारे में। डियर व्यूअर्स, अच्छा कंपनी है, अच्छी कंपनी लगती है मुझे बहुत ही, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है, एक दिन जरूर भागने वाली है, ये भी अच्छा खासा बहुत दिन इसको रेंज बाउंड में हो गया। सो जिस किसी के पास भी यही बोलूँगा आप लोग इसको होल्ड करके चल सकते हैं। इन्फोसिस शेयर याद है ना, सेवनटीन हंड्रेड के रेंज में था, तभी बताया था कि इसको अभी भी कैच कर लो, इसमें अच्छा खासा ब्रेकआउट मिलने वाला था, वो ब्रेकआउट भी मिल गया और bonus is on the way. मैं बोलना चाहूँगा कि बोनस कभी भी मिल सकता है, रिजर्व लगातार कंपनी के बढ़ रहे हैं और बहुत ही गुड साइन मेरे को दिखने को मिल रहा है, रिजल्ट भी इसका अच्छा खासा आने वाला है, ठीक है। तो जिस किसी के पास भी शेयर आप लोग तुरंत प्रॉफिट बुक बिल्कुल भी मत कीजिए डियर व्यूअर्स। और लास्ट में एक चीज़ बताऊंगा, और मैं कल के लिए जो मैं स्टॉक सिलेक्शन मैंने बताया था वीडियो के एंड में, उसका नाम है डाटा पैटर्न। आप लोग स्टडी पर्पस के लिए कुछ आ, सोच सकते हैं, मैंने उसको उसमें आज बाइंग करी है सेवन एटी रुपीज़ पे, सो आप लोग भी कुछ क्वांटिटी ऐड करके चल सकते हैं। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you so much.